हेलो एवरिवन आप सभी का एक बाद फिर से स्वागत है हमारे यूटूब चैनल संकरनात एजूकेशन पॉइंट पर दोस्तो एक बाद फिर से आप सभी के लिए लेकर आए हूं करन्ट अफेर की कलास जो आपके एकजाम चल रहे हैं आर आर बी ग्रूप डी आना वला एकजाम दिल्ली पुलिस ड्राइवर हैड कोंस्टेबल मिनिस्टरियल जो दिल्ली पुलिस और भी सी एचसल सीजियल जितने भी एकजाम हैं दोस्तों उन सभी के लिए most important question हम इस वीडियो में करेंगे जोड़ी दोस्तों चैनल पर पहली बारा हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकन दबाईएगा WhatsApp ग्रूप और Telegram चैनल से दोस्तों जुड़ना ना भूलें क्योंकि वहाँ पर सबसे पहला दोस्तों किसी भी बढ़ती से लेटिड कोई भी लिंक, PDF, फाइल, information सबसे पहले शेयर की जाती है चलिए शुरू करते हैं भई 160 कोश्चन तक हमने कर लिए दोस्तों आज 61 कोश्चन से शुरू करेंगे सबसे पहला कोश्चन अभी भारतिय सेना दिवस इंडियन आर्मी डे 2022 कम मनाया गया या कम मनाया जाता दोस्तों इस तरीके से भी पूछ सकता भारतिय सेना दिवस तो यह मना जाता भी 15 जनवरी को दोस्तों 15 जनवरी को भारतिय सेना दिवस मना जाता है 15 जनवरी को भारतिय सेना भी सब दिवस हर साल दोस्तों मना जाता है यह देश और उसके नागरी को गिरक्षा के लिए अपने पराणों की आहूती देने वाले बहदुर सेनिकों को सलाम करने के लिए मना जाता है। बहुत बार पूसे दाता है। इनके सम्मान में मना जाता है। वे है। अजाद भारत के पहले बहुत युद में उन्हें हुगा था। उसके बाद दुसरा हभी से सस्तर बल वर्यो वर्द दिवस यह मैंने कल भी बता था 14 जनवरी को जो ना वर्यो वर्द यानि वर्द लड़े और 15 जनवरी को शेहना लड़ी इस तरीके से आप याद करना और राष्टिय यूवा दिवस 12 जनवरी कोशन पहले भी आ चुका है स उसके बाद आगा चलते हैं भई कुछ इंपोर्टेंट दिवस हैं दोस्तों यह तो देखे रेल्वे ग्रुप्टी में दिवस से भी कोशन पुसिजार रहे हैं तो इसलिए मोस्ट इंपोर्टेंट यह वीडियो है इसके ज़्यादे से ज्यादा शेयर करते रहें राष्ट परवाशी दिवस अनिवाशी भारतिय दिवस यह 9 जनवरी को मना जाता है और विशव हिंदी दिवस मना जाता आपका 10 जनवरी को राष्टिय हिंदी दिवस आपको मना जाता दोस्तों 14 सितंबर को उसके बाद अगला कोशन है 2022 में जूनियर में नमबर एक खिलाडी बनने पहली भारतिय बेड्मिंटन खिलाडी पहली भारतिय पूछा गए दोस्तों फीलाडी को 們 होड़ी में22 जूर्णियर में नमबर एक बनी है तो तसनीम मीर गुजरात की मैं बेंटन खिलाडी है अच्छनी मीर ने तियाराष दिया है 16 साल की और एक अत्सनीम पुछले साल क करने वाली देश की पहली खिलाडी हैं दोस्तों उसके बाद अगला कोशन भी भारत का पहला सेनेटरी नपकिन फ्री गाउं तो यह इंपोर्टेंट कोशन भी जो पहले से लेट या नहीं कि जो आ आग गया जाने वाले कोशन में हितियास में जुड़ता है तो भारत का पहला सेनेटरी नपकिन फ्री गाउं तो यह कौन सा बना भी यह बना कंबलांगी गाउं केरल के अंदर तो केरल राज्य के अंदर गाउं हों भी कंबलांगी गाउं केरल के एना कुर लमजी लेक में एक नहीं पहल शुरू की गई है इस पहल इस पहल के जरीए दोस्तों क्या है कुम्बलांगी गाओ में भारत का पहला सेनेटरी नेपकिन फ्री गाओं बन गया है ये कुम्बलांगी गाओं गाओं में ठारा साल से ज़्यादा उमर कील में हिलाओ को पांच हजार मेस्ट्रूल कंप कप्स बाटे गए हैं उसके बाद और इंपोर्टन कोशन यहां से पूछ सकते हैं भारत का पहला तो भारत का पहला चलता फिरता सिनेमा गर रोविंग सिनेमा हल का स्तापित किया गया ह जो रोविंग सिनेमा हाल है यानि चलता फिलता सिनेमा घर वो स्थापित किया गए है ले लदाक के अंदर उसके बाद अगला कोशन है भी भारत का पहला ईवाहन अनुकूल राजमारग ईवी यानि फ्रेंडली हाईवे कौन सा बन गया है भी इवी फ्रेंडिली हाईवे बन गया है दिली चंदीगड राजमारग क्योंकि दोस्तों इस राजमारग पर आप समय ने देखा जो इलेक्ट्रिक विकलों कि अब ज्यादा तर आवक बढ़ गई है इसलिए भारत का पहला इवाहन अनुकुल राजमारग बन गया तो इस नेसनल हाईवे का नाम रहेगा भी इन्स फोर्टीफार जो दोस्तों कस्मीर चलेकर करन्या कुमारी तक आपको जोडता है भारत के पहले समोग टावर को किस सहर में स्थापित किया गया है यह कोशन भी बहुत अच्छा कोशन तो भारत के पहले समोग टाव वायू जो परदूसर परदूसित वायू है उसको सुध करता दोस्तों इसलिए यह दिल्ली में स्थापित किया गया है सेटलाइट फोन से लेस होने वाला देश का पहला राष्ट्य उद्यान कौन सा बना है तो काजी रंगा नेशनल पारक अगर आप से पूछले नेशनल अगर पर तो यह दिस नेशनल पारक का जहां रखना भी यह नेशनल पारक आपका अभी असम जिले में असम में और यह का जी रंगा नेशनल पारक जो दोस्तों एक सिंग वाले गंडे के लिए परसीद है उसके बाद अगला कोसे नभी भारत का पहला ड्रोन फुरेंसिक ल उसके बाद अगला कोशन आपका भी Global Private Banking Awards Global Private Banking Awards 2021 में भारत के किस बैंक ने दोस्तों वीडियो को जाले से ज्यादा से अरे करते रहें किस बैंक को सरवस्रेस्ट और निजी बैंक Best Private Bank के रूप में नामित किया गया है तो HDFC बैंक भी HDFC बैंक को Global Private Banking Awards 2021 में भारत के सरवस्र निजी बेंग के रूप में नामित किया गया है इसे दोस्तों क्या है टोप 5 पुरुसकार इस वीडियो के साथ इस कोशन के साथ हम आपने याद करते हैं तो पर 30 भारत रतन डाक्टर अंबेड कर पुरुसकार 2021 से किसे समानित किया गया है यह कोशन पहले भी आया है रिपीट की मल लोत्रा को वोल्दन गलोब पुरुसकार जीतने वाले पहले दक्सिन कोरिय यह वीने ता कौन में ओहो यंग सू मिसेज इंडिया गलेक्षी 2022 का खिताब किस ने जीता है निकिता सोकल निकिता सोकल रामा नूजम प्राइज फॉर यंग मैथमेटिसे अग्स पुरुसक कौन सा भारती हवायड़ा ओन टाइम पर दर्शन यानि समय पर पर दर्शन के लिए वेस्विक सूची में जो होना आठमे स्थान पर आ गया है तो ये इस क्वेशन का राइट आंसर रहेगा भी आपका चेननी अंतराष्टी हवायड़ा दुनिया के दोस्तों 10 बड़े हवायड़ों में से एक जो समय पर यानि ओन टाइम प्रस्थान सुनस्चित करता है जो फुलाइट की दोस्तों लेट वगरा होने का कार्ण है वो वहाँ पर बहुत कम मिलता है जो फुलाइट वगरा है यानि उनका जीकर करते हैं मियामी हवायड़ा दो मैं आपके जिगार देश के नहीं वर्ल्ड केवी सब के जो मियामी हवायड़ा है इस रैंक में सिंवकतराज अमेरिका के अंदर है फुका हवायड़ा जापान के लिए और हनेड़ा हवायड़ा यह भी जापान के यह तीन ऐसे ह कि आपके फ्लाइट यान ना लेट भी ना हो और आपका टाइम भी खराम नहीं हो उसके बाद अगला कुशन चलते हैं भी कौन साराज्य पहली बार विशाव बादिर T20 क्रिकेट चैंपियंशिप 2023 की में जबानी करेगा कौन सारा जय दोस्तों विशाव बादिर T20 क्रिकेट चैंपियंशिप की में जबानी करेगा इस बार केरल बादिरों के खिल भारते खेल प्रिशद को 10-20 जनूरे 2023 तक केरल के तिरुव नंत्पुरुम में पहली वी सव बादिर T20 क्रिकेट चैंपिन्शिप की मेजबानी करने के लिए बादिरों के लिए अंतराष्टे खेल समीथी ICSD ने मंजूरी मिल गई है चैंपिन्शिप में कम से कम आठ देशों के बाग लेने की उमीद है और इस तरह का इस तरह का अंतराष्टे कारी करम भारत में आयुजित किया जा रहा है टाप जो पांच अगा मी खेल हैं उनके बारे में हम जिकर करते हैं अब एक सेकिन उनके बारे में हम जिकर करेंगे तो खेल लो इंडिया जूट गेम 2022 सब से पहले पुछले कहाँ पर हुए तो हरियाना में दियान दखना और हरियाना में ही इसमें टोफ था उसके बाद AFC फुटबाल महिला एसिया कब 2022 यह वा था मुंबई और पुने में महराश्टर के मुंबई और पुने में दोस्तो भारत में हुआ था ICC पुरुस T20 विशवकप 2021 हुआ था भी UAE और ओमान में ICC World Test Championship 2021 हुई थी इंगलेंड में होकी का जो विशवकप 2024 में वो होगा भी मसकट मसकट ओमान किरा दनी मसकट में होगा जो होकी विशवकप आपका 2024 के अंदर उसके बाद आगे चलते हैं Global Economic Prospectus Report 2022 को किसी ने जारी किया है तो इसको जारी किया है World Bank ने विशव बैंक ने जो विशव बैंक ने Global Economic Prospectus Report 2022 को जारी किया है इस रिपूर्ट के अंदर दोस्तों विशवक आर्थिक विकास 2022 में तेजी से गटकर 4.1% और 2023 में 3.2% हो जाएगा जो कि 2021 में 5.5% था उसके बाद देखे जारी करता है इस रेंकिंग को जारी कौन करता भी विशव बैंक विशव बैंक की स्थापना हुई थी भी स्थापना जुलाई 1944 में दोस्तों यहां पर देखे जुलाई 1944 दिया गया है लेकिन अगर बात करते हैं विशव बैंक की स्थापना आपकी अग अंसर नहीं मिले दोस्तों तो 1945 आपका राइट अंसर इस ओप्शन में रहेगा उसके बाद इसका मुखले पूछले वाशिंग्टन दिसी में अध्यक्स कौन है इसके डेविड मालपास इसके वर्तमाने में अध्यक्स हैं इसके एमडी और जो सीफों दोस्तों वो है अंसूला कांत उसके बाद अगला कोसे नभी फोवर्स फोवर्स दोवारा जारी सूची के अनुसार 2021 में सरवाधिक कमाई करने वाली महिला एकल खिलाडी कौन बढ़ी है तो नाओमी ओसाका जपान की टैनिस खिलाडी नाओमी ओसाका व तो कि क्लेंडर वर्स में किसी भी महिला के लाड़ी की सरवाधिक कमाई है उसके बाद अगला कोसें आपका दोस्तों वीडियो कोज़ेदे से ज्यादा शेयर करते रहे क्योंकि इनी कोसेंस मैं दोस्तों आपको इसलिए करा रहा हूं बिल्कुल सपैसिफिक कोसेंस और रेल अडानी गरूप ने स्टील कारोबार में एंट्री करने के लिए किसी देश की सबसे बड़ी स्टील कंपनी पोस्तों के साथ समझोता किया है तो यह किया है भी पोस्तों के साथ समझोता किया है आपका दक्षीन कोरिया उद्योगपति गोटम अडानी के नेतरतव वाले स्रों का पता लगाने के लिए दक्षिन कोरिया की पासको के साथ एकसम जोता ग्यापन परहस्ताकसर किये हैं अडानी और अमबानी दोस्तों आगे चलके देश को यहीं उडाएंगे यहीं चलाएंगे तो अडानी गुरूप ने गुजरात के मुद्रा में इंटीग्रेटिड स्टील मिल्स रूप करने के लिए 37,000 क्रोड यानि पांच बिलियन डोलर रूपिय का निवेस करने की गोशना की दक्षिन कोरिया के बारे में पॉइंट जान लेते हैं दक्षिन कोरिया देखे दोस्तों एस या माहदूइप में स्थित है दक्षिन कोरिया के राज़दानी कहां है दक्षिन कोरिया में यानि की दोस्तों अगर मैं आपसे पूछलो ना कि इस की कंपनिया है तो यह भी कंपनियां रखाना सेमसंग होंड़ी यह हूंड़ी गाड़ी है आपके सांसंग के आपके मुबाइल फॉन वगारा है लगणी मोप्यूटर लेप्टॉप वगा या उनके बीच की सिम जो सिमांकन रेखा का नाम आपसे पूछ ले तो 38 पेरिलर लाइन दोस्तों इसका राइट अंसर रहेगा दक्षिन कोरिया की संसद का क्या नाम है भी नेशनल असेंबली बहुत बार संसद इसे नाम से पूछे जा सकते हैं जैसे जापान की क्या है अनिय कि यहां पर हो गया उसके बाद इस तरीके से यहां पर नेक्स्ट कोस्टन अब यहां तक आपका समानंतर रेखा होगा नेशनल असंबली साइड वाली वीडिया पर हम आएंगे तो 170 वां कोस्टन आपका भी पद्दान मंत्री ने अंदर मोदी ने किस दिन को राष्टिय स्टार्ट अप दिवस नेशनल स्टार्ट अप डे के रूप में मनाने की गोशना की ही याकरी कोशन दोस्तों इस वीडियो का आज हम दस ही कोशन करेंगा क्योंकि जो स्टार्ट अप डे के रूप में मनाने की गोशना की 16 जनवरी को परदान मंत्री ने अंदर मोदी ने दोस्तों देश की स्टार्ट अप यूनिट्स को ने भारत का अधार स्टम बताया है और साथ ही उन्होंने स्टार्ट अप डिवस नेशनल स्टार्ट अप डे के रूप म मनाने का फैसला किया किस दिन को 16 जिन्वरी को ध्यान रखिएगा पीएम मोधी ने भारत के स्टार्ट अप एको सिस्टम की सरा आना कर यह बताया है कि दो जारीकिस में 42 स्टार्ट अप एक सब्सक्राइब सोरी भी स्टार्ट अपके बनाए गए हैं तो दोस्तों आज 170 तक य देखोगे क्योंकि ऐसे कोशन इस वीडियो में दोस्तों जो आपके अग्जाम में लगातर आ रहे हैं और यह मैं नहीं कहरा भी यह कहरे हैं स्टूडेंट जो एक्जाम दे रहे हैं बहुत सारे कमेंट जिनके आते हैं तो वीडियो को एक दो बार देख ले दोस्तों जिसक